देश में कुरूने कोरोना वैक्सिनेशन का काम बड़ी ही जोरो सोरो से चल रहा है। सरकार के अपील पर जनता वैक्सिन अभ्यान में भाग भी ले रही है। वैक्सिन के नाम पर कई प्रकार के शिकायतें आई थी। जैसे की वैक्सिन लेने के बाद शरीर में खुन के ठक्के जमने लगे। ले नासिक के शक्ष का दावा है कि कोरिना वैक्सिन की दूसरी डोज लेने के बाद ऐसा हो रहा है चुमबक की तरह शरीर में स्टील के बरतन चिपक रहे हैं शोशल मीडिया पर ये वीडियो खुब वायरल भी हो रहा है हैरान करने वाला ये वीडियो सिर्फ महाराश्रका नहीं है बलकि राजस्थान के कोटा का भी एक वीडियो सोशल मीडिया पर होब वारल हो रहा है शहर के आरके पुरम मगान नंबर 112 में रहने वाले सजन सिंग के कंधे से सिक के पैन ड्राइव आदी चिपकने की बात कही गई है पेशे से फोटोग्राफर सजन सिंग ने बताया कि उनके कंधे पर चुम्बक की आकर्शन महसूस हो रहा है उनके माने तो उसके बाद से उनने शरीर में चुम्बक की आकर्शन महसूस होने लगा किसी लोहे की वस्तू के सहारे खड़े होने पर जिस जगह पर टीका लगा वहां खिचाओ महसूस होने लगा हाला कि एक्सपर्ट इन तमाम बातों को खारिच कर रहे हैं उधर वैज्ञानिकों का दावा है कि कुछ लोगों के शरीर में चुम्बक की गुण के कारण चीजों को आकरशित नहीं करते हैं बलकि ऐसे लोगों में कुछ बातें आम होती है मसलन उनके शरीर पर कम बाल होते हैं यही वज़ा है कि ऐसे चमतकार के दावे करने वाले जादतर लोग एशियाई देशों में ही पाई जाते हैं जहां के लोगों के शरीर पर जादा बाल नहीं होते हैं दूसरी बात यह है कि ऐसे लोग शरीर के उन हिस्सों में भी वस्तों को चिपका कर दिखाते हैं जहां बाल नहीं होते यानि चिकनी चमडी पर चिकनी सतहा वाली चीजें ही चिपकती हैं नासिक और कोटा के वारल वीडियोज में भी दोनों शक्ष अपनी बाहों और पीट पर ही वस्तुएं चिपकाते दिख रहे हैं। अब ऐसे में सवाल उठता है कि अगर उनके चुम्बक के गुण हैं तो बन्यान या शर्ट के उपर भी ये चीज़ें चिपक जानी चाहिए। क्योंकि चुम्बक में तो यह गुण पाया जाता है। साथ ही उनके शरीर में बाल वाले हिस्सों में भी ये वस्तुएं चिपकनी चाहिए जो देखने को नहीं मिल रहा है। अगर चिकनी चमडी पर तेल लगा दें फिर भी कोई वस्तुए चिपके तब तो कोई रहस्य की बात मानी जा सकती है। लेकिन ऐसा भी संभव नहीं होता दिख रहा है।